हाय फ्रेंड्स, mona ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज मैं एक अलग ही अमेजिंग नाश्ता लेके आई हूँ। सुबह शाम कभी भी बना के खाइए, बहुत ही टेस्टी बनता है। इसको हम आटा, गेहूँ के आटा से बनाऊँगी, मिक्स वेज वो करके, और किसी कोई भी खाएगा उसको बहुत पसंद आएगा। हेल्दी भी होता है, टेस्टी भी होता है। अगर मेरी रेसिपी आप लोग को अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ ताकि सारे नोटिफिकेशन आप लोग के पास सबसे पहले चला जाए। लाइक ज़रूर करें और कमेंट ज़रूर करें। और मैं और ये इतने अच्छे से बन जाता है कि बहुत मज़ेदार होता है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक कटोरी आटा ले ली हूँ, गेहूँ का आटा है। और इसको, और ये मैं सारा मिक्स सब्जी है, वेज वेजिटेबल सब है, जो भी है, पनीर रहे वो भी रहे, जो भी बहुत सब कुछ डाला जा सकता है इसमें, जितना भी डाल दीजिए। तो सबको मैं पहले आलू को घीस लूँगी। आलू को घीस के मैं एक कटोरी पानी में डाल दूँगी, धुल लूँगी ताकि इसका सारा गंदगी निकल जाए। और बाकी सब्जी मैं आप लोगों को सब करके दिखाऊँगी, सब इकट्ठा। इसी तरह से मैं गाजर गाजर घिस लूँगी, टमाटर कट कर लूँगी और, और इसी तरह से सब कुछ करके मैं आप लोग को फिर दिखाऊँगी कि मैं कैसे बनाती हूँ। बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और बहुत ही एक मज़ा आ जाता है, एक अलग ही टेस्ट होता है और जो भी खाएगा खुश हो जाएगा। तो आप लोग भी अपने घर में ज़रूर बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनता है। ऐसे ऐसे ही ये प्याज मोटा वाले में घिस लूँगी और टमाटर को मैं कट कर लूँगी बारीक बारीक, उसको अदरक को घिस लूँगी, ऐसे ही सब धनिया पत्ता को बारीक कट कर लूँगी। सब इकट्ठा करके सब आटा में डाल के उसको गूँथ दूँगी, तब मैं उसको बनाऊँगी। ऐसे ही बारीक बारीक टमाटर कट कर लूँगी। तो देखिए सारा सब्जी कट के तैयार हो गया। और इसमें ये आलू है, आलू को पानी से निकाल के इसमें डाल दूँगी। तब इसमें मैं आटा डालूँगी, गेहूँ का आटा है। इसमें आधा चम्मच अजवाइनी से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा फार्चून डाल रही हूँ मैं इसमें। तो इससे क्या होता है कि खस्ता बनता है अच्छे से। आप इससे भी ज़्यादा डाल सकते हैं, जितना अच्छा से डालिए उतना खस्ता बनता है।
सबको मैं अच्छे से गूँथ लूँगी। गूँथ के तब मैं आप लोग को बना के दिखाऊँगी। बहुत ही ईजिली बन जाता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। कोई भी इसको बना सकता है। आप लोग भी बनाइए, खाइए, शेयर करिए। बच्चा को टिफ़िन देना हो, लंच देना हो, अपने घर में नाश्ता करना हो, सबके लिए परफेक्ट है ये। खा के पेट भी भर जाता है और अलग स्वाद भी हो जाता है। सब आटा को गूँथ के इकट्ठा कर कर लूँगी और इसको मैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ दूँगी। बाद में अगर थोड़ा सा गीला होगा तो उसमें मैं आटा मिला लूँगी। अब मैं बैटर तैयार कर ले रही हूँ, जिसमें मैं बेसन डाल रही हूँ चार से पाँच चम्मच, हल्दी पाउडर एक स्पून, नमक स्वाद के अनुसार, और अजवाइन डाल रही हूँ इसमें, और थोड़ा सा जीरा डालूँगी, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और स्वाद के अनुसार इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। आप जैसा तीखा खाना चाहें। फिर इसको मैं गोल गोल करके मिला दूँगी। एक बैटर बना देना है, खूब अच्छे से बैटर बन जाएगा इसका। अब ये मेरा आटा फूल गया है, ये थोड़ा सा गीला है, इसमें मैं आटा मिलाना पड़ेगा हमको। अच्छे से आटा मिला के मैं इसको गूँथ लूँगी। इसमें थोड़ा ऑयल लगा के गूँथूँगी ताकि हाथ में ना चिपके। फिर ऐसे लोई बना के इसको बेल लेना है। बेल के इसको अच्छे से बेल के और एक छोटा मीडियम साइज़ का गिलास हो चाहे जो भी, जो साइज़ आप देना चाहें दे लीजिए, उसको कट करके निकाल लेना है। बहुत ही टेस्टी बनता है, लाजवाब। ऐसे ही करके सब हम कट करके निकाल लूँगी। एक साथ छोटा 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 पूड़ी बना लूँगी, छोटा पूड़ी बना ली हूँ। जैसा आप साइज़ देना चाहें वैसा इससे भी छोटा ही दे सकते हैं, इससे भी बड़ा दे सकते हैं। सब एक साइज़ का तैयार हो जाएगा छोटा पूरी। ये देखिए सब एक साइज़ का छोटा पूरी तैयार हो गया। वेजिटेबल सब इसमें, सारा वेजिटेबल इसी में गूँथ लिया गया है। इसको खूब अच्छे से बारीक मिक्स, खूब अच्छे से मिक्स करके तो थोड़ा भी गुठली ना रहे, एकदम मिल जाए। हाई फ्लेम पे मेरा तेल गरम हो गया है, मैं ऐसे इसको उलट पलट करके डाल देना है। बहुत ही आराम से तल तल जाता है और मज़ा आ जाता है खा के, एकदम जो भी खाएगा खुश हो जाएगा, पूछेगा कैसे बनाया।
हाई फ्लेम पे तलना है इसको। इसको पलट देंगे फिर। ब्राउन हो जाएगा तो निकाल लूँगी। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट होता है इसका। अब देखिए, अब अब ये हमारा निकल, तैयार हो गया है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। फिर इसी तरह से मैं दूसरा राउंड भी बना लूँगी। इसी प्रोसेस से सारा निकल जाएगा, सब निकाल लूँगी तब आपको जल्दी जल्दी बन भी जाता है झटपट में। फिर इसको मैं सर्व कर दूँगी। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, इसकी खुशबू भी बहुत मस्त आ रही है, खाने में भी उतने मज़ेदार लगता है, देखने में भी सुंदर लग रहा है। इसके साथ एक तीखी वाली चटनी और दही।